हाय, मेरा नाम ऋषभ पारिख है और आप देख रहे हैं Techno Vlogy, जहां पर आपको यूजफुल टेक वीडियोस मिलती हैं।
Check the mic and make sure it sound right, boy.
इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme G T two Pro के बारे में और Realme G T two series के बारे में। Realme G T five G जो एडिशन था वो अपने पास आया था, उसी का सक्सेसर जो है वो Realme G T two Pro है। अपना चैनल जो है बहुत इतना बड़ा नहीं है, तो एक ही अपने पास यूनिट आया था जिसे हम गिव अवे करने वाले हैं। आपको हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है। जो हमारा इंस्टाग्राम का पुराना अकाउंट था तो उसमें कुछ समस्याएं आ गई, तो मैंने एक नया अकाउंट क्रिएट किया है और जिसके फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए मैं ये गिव अवे कर रहा हूँ। सीधी बात है। तो तुम लोगों को क्या करना है, सीधा वहां जाना है और वहां जाकर फॉलो करना है फॉलो करना है और डी एम करना है कि तुम्हें ये स्मार्टफोन क्यों चाहिए। और Realme G T two Pro के बारे में जानने के लिए ये वीडियो पूरी अंत तक देखें और जितने भी इंफॉर्मेशन आज की डेट में इंटरनेट के ऊपर अवेलेबल है वो सारी इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगी। अब ये हो ही नहीं सकता कि चाइना में आजकल कोई स्मार्टफोन लॉन्च हो और वो इंडिया में ना लॉन्च हो, क्योंकि इंडिया फिलहाल के टाइम पे एक बहुत बड़ा कंज्यूमर मार्केट है स्मार्टफोन्स को लेकर चाइनीज ब्रांड्स के लिए। तो ये पॉसिबल ही नहीं है Redmi या Realme, Xiaomi, B के इलेक्ट्रॉनिक्स वाले यहाँ पर अपना स्मार्टफोन लॉन्च ना करें। Realme G T two series जो होने वाली है वो Realme की फ्लैगशिप सीरीज होने वाली है। Realme G T two series के अंदर आपको तीन स्मार्टफोन देखने को मिल सकते हैं, Realme G T two Pro, Realme G T और एक और स्मार्टफोन जिसका नाम वो लोग क्या रखेंगे ये अभी क्लियर नहीं है। हालांकि जो टेना की लिस्टिंग है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं, वहां की लिस्टिंग देख के मुझे पता चला कि यहाँ पर तीन स्मार्टफोन्स अवेलेबल हैं। कुछ टिपस्टर्स ये भी कह रहे हैं कि दो स्मार्टफोन्स आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ये जो कंफ्यूजन है वो जल्दी क्लियर हो जाएगा और एक दो दिन में आपको अपडेट देखने को मिल जाएगी कि दो स्मार्टफोन लॉन्च होंगे या तीन स्मार्टफोन लॉन्च होंगे। वहीं बात करें हम इसके लुक्स के बारे में तो OnePlus के नोड सीरीज से जो है ये प्रभावित हुआ लगता है। शायद क्या है कि आजकल एक ही छत के नीचे Realme, Redmi, Oppo, Vivo, OnePlus सारे रह रहे हैं ना। आपको याद होगा Oppo और OnePlus के डिजाइन लगभग सेम होते थे कुछ टाइम पहले, तो वैसा ही कुछ Realme में भी देखने को मिलेगा। Realme वालों ने इस फोन के बारे में कहा था कि एस्थेटिकली जो है बहुत ही नेक्स्ट लेवल का स्मार्टफोन ये है। खैर ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन पेपर डिजाइन करके प्रमोट कर रहे हैं Realme वाले इस डिजाइन को। आप अपनी आंखों से देख सकते हैं और जज कर सकते हैं कि इसकी डिजाइन कैसी है। तो ये आपको कुछ इस प्रकार का देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जल्दी से मैं आपको ऑन पेपर स्पेसिफिकेशंस बता देता हूँ। Realme G T two Pro में आपको छह पॉइंट पांच इंच की full H D plus AMOLED display देखने को मिलेगी, जिसका screen refresh rate no doubt one twenty hertz होगा। डिस्प्ले के मामले में काफी अच्छे कलर्स Realme G T ने प्रोड्यूस किए थे। तो अब देखते हैं Realme G T two Pro जो है वो कितना अच्छा यहाँ पर परफॉर्म कर पाता है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो कोई भी आप अगर नया स्मार्टफोन ले तो जरूर देख लें कि उसका प्रोसेसर कौन सा है। प्रोसेसर के ऊपर ही लगभग चीजें डिपेंड करती हैं। जो कैलिबर है किसी भी स्मार्टफोन का वो उसका प्रोसेसर ही होता है।
यहां पर आपको Realme G T two Pro में देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन का ट्रिपल एट प्रोसेसर, जो कि काफी तगड़ा प्रोसेसर है और काफी पावरफुल टास्क्स बड़े ही मक्खन तरीके से कर सकता है। और यहां पर आपको देखने को मिलेगा पैंसठ वोट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट। लेकिन कुछ लीक्स ये भी कह रहे हैं कि यहां पर आपको थोड़ा सा अपग्रेड देखने को मिल सकता है, जिसके चांस मुझे पर्सनली कम लग रहे हैं। तो मेरे हिसाब से आपको सिर्फ पैंसठ वोट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट यहां पर देखने को मिलेगा। अब बात करें हम बैटरी के बारे में, तो ये डुअल सेल बैटरी आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी पच्चीस सौ पच्चीस सौ एम ए एच की, जो कि टोटल मिलके पांच हजार एम ए एच बनती है। अब आप में से कुछ लोगों को डुअल सेल बैटरी के बारे में नहीं पता, तो मैं आपको बता देता हूं। जैसे आजकल जो ये स्मार्टफोन्स आ रहे हैं ना, वो जल्दी जल्दी चार्ज करते हैं। ये जल्दी जल्दी चार्ज करने के चक्कर में फोन जल्दी जल्दी खराब भी होता है, तो इसकी बैटरी जल्द ही लुल भी हो जाती है। इसीलिए आईफोन में आपने नहीं सुना होगा कि ये दो हज़ार फास्ट चार्जिंग सपोर्ट, दस हज़ार वोट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दे रहे हैं, ऐसा नहीं हो रहा है, नहीं, क्योंकि क्योंकि वो लोग परवाह करते हैं हेल्थ की। लेकिन यहाँ पर आपको अगर फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट चाहिए तो यहाँ पर दो बैटरीज कर देते हैं, तो दोनों एक साथ चार्ज होती हैं, पावर सप्लाई जो है दोनों में अलग अलग जाती है और वो चार्ज होती है, ना कि एक बैटरी एक टाइम पे पैंसठ वोट के लोड के साथ चार्ज हो रही है। तो अगर ऐसा होता है तो फोन के लुल होने के चांस ज्यादा रहते हैं। तो इसीलिए डुअल सेल बैटरी का इन्वेंशन किया गया और उसको प्रयोग में लाते हैं। एक कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन होगा और एक Realme G T two Pro होगा, ये श्योर है। अब Realme G T two Pro को ही अगर वो कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन बनाते हैं तो बात ही कुछ और होती है। तो बात ये है कि जो Realme के बैक में आपको कैमरा देखने को मिलेगा वो एक सौ आठ मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर होगा। वहीं उसके साथ आपको आठ मेगापिक्सल का एक सौ पचास डिग्री का फील्ड ऑफ व्यू वाला अल्ट्रा वाइड लेंस देखने को मिलेगा। Realme वालों का कहना है कि अब तक की किसी भी स्मार्टफोन में डेढ़ सौ डिग्री का जो है फील्ड ऑफ व्यू नहीं मिला है, तो ये काफी अल्ट्रा वाइड हो जाता है। डेढ़ सौ डिग्री जो है अल्ट्रा वाइड में उतनी अच्छी क्वालिटी कहाँ मिलेगी। खैर, क्योंकि मेरी निराशा जो है Realme के पिछले Realme G T से है, तो ये जो अपना Realme का मास्टर एडिशन था तो वो ही इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा था। तो खैर देखते हैं, कैमरा से मुझे इतनी खास उम्मीद नहीं है, इवन दो कि ये फ्लैगशिप स्मार्टफोन होने वाला है। वहीं आपको तीसरा जो सेंसर है वो पांच मेगापिक्सल का मैक्रो शॉट्स के लिए देखने को मिल सकता है, या फिर जो एस्ट्रोनॉमी फोटोग्राफी है उसके लिए देखने को मिल सकता है। तो कैमरा डिपार्टमेंट में यहां पर आपको वैरायटी देने की कोशिश की गई है और क्वांटिटी देने की कोशिश की गई है, लेकिन क्वालिटी वाली बात जो है वो कुछ दिनों बाद ही मैं बता पाऊंगा दोस्तों। Realme G T two Pro जो है वो Android twelve के ऊपर बेस्ड है और जो इनका Realme U I three point O है उसके ऊपर ये स्मार्टफोन रन करेगा। सेल्फी शूट करने के लिए आपको बत्तीस मेगापिक्सल का फ्रंट शूटर दिया जाएगा, जिससे आप अच्छी अच्छी चिकनी चिकनी फोटोज ले सकते हैं Realme के स्मार्टफोन से। और गाइज अब बात करते हैं इसके कुछ खास चीजों की जो कि होने वाली है। In display fingerprint sensor, type C charging already बता चुका हूं मैं। यहां पर आपको वाईफाई eight oh two point one one का सपोर्ट देखने को मिलेगा, जो कि मेरे इस मैक में है।
और ये काफी अच्छे से वाईफाई का जो इंटरनेट है वो चूस लेता है, ठीक है, इवन दो की रेंज बेशक कम होना तब भी। तो इसका मतलब ये है कि आप जो वाईफाई यूज करेंगे उसका डाटा ट्रांसफर स्पीड अमेजिंग होने वाला है। तो ये यहाँ पर प्लस पॉइंट है, याद रखने वाली चीज है। और सारे लगभग सेंसर्स आपको इस स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिलेंगे। तो मैंने लगभग चीजें जितनी भी इंटरनेट पर अवेलेबल थी वो सब आपको बता दी, लेकिन एक चीज जो कि तुम सब यार इंटरेस्ट से देखने लग रहे हो वीडियो को, इसकी लॉन्च डेट और इसकी प्राइस, यही दो चीजें जो हैं उनके लिए उत्सुक हैं सभी। और दोस्तों अब यहां पर दिल थाम लीजिए, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन है ये सस्ता स्मार्टफोन तो बिल्कुल नहीं होने वाला Realme के बाकी स्मार्टफोन से कंपेयर करें।
It sound right, boy.
लेकिन इसकी जो प्राइसिंग है वो पचास हजार रुपए के आसपास आपको देखने को मिलेगी, ये फॉर श्योर है। अब यहाँ पर आपको बारह जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज का जो बेस वेरिएंट है वो देखने को मिलेगा और उसकी प्राइस जो है मेरे ख्याल से सैंतालीस या अड़तालीस हज़ार रुपीज Realme रख सकता है और पचास हजार रुपए की अंडर ही इस फोन को इंडिया में लॉन्च करने की कोशिश रहेगी Realme। अब बात करें इसके लॉन्च इवेंट के बारे में तो चार जनवरी को इसका चाइना लॉन्च इवेंट है और इंडिया में ये मेरे ख्याल से क्वार्टर वन में आ जाएगा, जिसका मतलब है जनवरी के आखिरी week में ये Smartphone आपको इंडिया में देखने को मिलेगा।
It sound right, boy.
तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye.